नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल INDIAN murgipalan में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। तो दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है murgipalan का और दुनिया की सबसे अच्छी खासी ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। लेकिन desimurgipalan का यह व्यवसाय भारतवर्ष के हर कोने में अगर हमको लेकर जाना है, अगर हमें यह व्यवसाय हर घर तक पहुंचाना है दोस्तों, तो ये देसी क्रांति बननी चाहिए। लेकिन देसी क्रांति बनने के लिए हमें मुर्गियों की तादाद बढ़ानी पड़ेगी, हमें चूजों की तादाद बढ़ानी पड़ेगी। लेकिन पारंपरिक विधि से अगर यही बातें हम करेंगे ट्रेडिशनल तरीके से, तो दोस्तों ना मुर्गियों का वहां पर प्रतिशत बढ़ेगा ना चूजों का प्रतिशत बढ़ेगा। फिर ऐसे में मेरा मुर्गी पालक भाई सोचता है और पूछता है कि हमें व्यवसाय की बढ़ोतरी करनी है, हमें हमारा मुनाफा बढ़ाना है, लेकिन ऐसे में हम अगर पारंपरिक विधि से गए तो एक तो हमारा मुनाफा नहीं बढ़ेगा क्योंकि चूजे ज्यादा वहां पर तैयार नहीं होंगे और साथ ही में ना मुर्गियां बनेंगे ना मुर्गे बनेंगे। लेकिन दोस्तों, आपका यह दोस्त आपके लिए एक ऐसा नायाब वीडियो लेके यहां पर तैयार है कि जिस वीडियो को देखकर और सुनकर दोस्तों आप 100% यहां पर खुद का व्यवसाय दिन दुगना और रात चौगुना भी प्रोग्रेस कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज का यह वीडियो स्पेशली डिपेंड है इनक्युबिटर पे, क्योंकि आप सभी को पता होगा या नहीं होगा दोस्तों, तो यहां पर desimurgipalan का यह व्यवसाय भारतवर्ष का सबसे चहीता और लाडला व्यवसाय बन चुका है। लेकिन इस व्यवसाय की सबसे बड़ी मांग है दोस्तों यहां पर उसके लिए इनक्युबिटर, क्योंकि दोस्तों बिना इनक्युबिटर का इस्तेमाल किए हम यहां पर मन चाहा लाभ इस व्यवसाय से कभी उठा ही नहीं सकते। अगर आपको भी मन चाहा लाभ उठाना है तो आज के आज ही इनक्युबिटर का इस्तेमाल करना है दोस्तों। लेकिन इनक्युबिटर हम प्रोवाइड करते हैं दोस्तों, मुर्गी पालक भाई के लिए किस तरह का इनक्युबिटर चाहिए, कौन सा इनक्युबिटर ज्यादा से ज्यादा चूजे आपको निकाल कर दे सकता है, कौन सा वह इनक्युबिटर है कि जो 12 माह तक आपको चूजे निकाल कर दे सकता है। ऐसे अनगिनत अनसुलझे सवालों को इकट्ठा करके हमने यह इनक्युबिटर डिजाइन किया है दोस्तों। आज आपको यह इनक्युबिटर देखने को भी मिलेगा और साथ में यह इनक्युबिटर कितने को है और कौन कौन सी सुविधा इसमें दी जाती है, आप सभी बातें सुनकर उसके बाद आपके मन से और दिल से निर्णय लेकर यहां पर यहां पर इनक्युबिटर खरीद कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो अंत तक देखिए, अगर आपको पसंद आए तो जरूर लाइक करिए और ज्यादा से ज्यादा किसान भाई, मुर्गी पालक भाई तक यह वीडियो जरूर शेयर कीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat का इस्तेमाल करिए, क्योंकि आज इस देश की यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट जो जरूरत है वह देसी मुर्गी है और देसी मुर्गी की सबसे बड़ी जरूरत है दोस्तों यहां पर इनक्युबिटर।
तो दोस्तों अगर आपका सब्सक्राइब रहा होगा तो वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आ जाइए, वहां पर आपको एक लाल निशान दिखेगा। उस लाल निशान को टच करने के बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में आ जाएंगे एक घंटी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर आप ऑन करते हैं तो आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिलेगा। और कोई समस्या होगी, आपत्ति होगी तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर भेजिए। तो देखिए दोस्तों, आज जो आपको इनक्युबिटर दिखाया जाएगा, यह इनक्युबिटर 12 माह तक आपको चूजे निकाल कर देगा। यह इनक्युबिटर का जो चूजे निकालने का प्रतिशत है वह ज्यादा है और यह इनक्युबिटर बहुत ही लाभदायक है। तो दोस्तों इस इनक्युबिटर के साथ हम आपको कौन कौन सी सुविधा देने वाली है सुनिए, उसके बाद इनक्युबिटर देखिए और आपको इनक्युबिटर अगर पसंद आए तो दोस्तों आप उसके बाद इस इनक्युबिटर की बुकिंग भी कर सकते हैं। बुकिंग के लिए या जानकारी लेने के लिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ ये जो नंबर है इसको मिलाकर आप बुकिंग भी कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इनक्युबिटर में कौन कौन सी सुविधा है। तो दोस्तों इनक्युबिटर आपके पास पहुंचने तक अगर वहां पर खराब निकलता है तो दोस्तों उस इनक्युबिटर को वहां पर आप तुरंत वापस कर सकते हैं। पहले आप चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ इस नंबर पर बता सकते हैं कि यह इनक्युबिटर यहां यहां इस जगह पर जो है खराब है दोस्तों, और उसके बाद उस इनक्युबिटर को वापस लेकर आपको बदल कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों फैसिलिटी नंबर दो, इनक्युबिटर आपके पास पहुंचा आठ या पंद्रह दिन के बाद इनक्युबिटर का जो इंपॉर्टेंट पुर्जा है जिसमें टेम्परेचर कंट्रोल है, कंट्रोलर है, फैन है और एडाप्टर है, इन इन चीजों में से कोई भी चीज अगर वहां पर जो है दोस्तों खराब होती है या यह चीज अगर चल नहीं पाती है तो तुरंत आप दोस्तों इसको बदल कर ले सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों इसका वारंटी पीरियड है नब्बे दिनों का। नब्बे दिनों में आपका कंट्रोलर, आपका एडाप्टर, आपका फैन जितने दफा वहां पर जो है दोस्तों खराब होगा उसे उतने समय तक बदल कर दिया जाएगा। यानी दो बार कंट्रोलर खराब हुआ नब्बे दिनों में तो दो बार आपको बदल कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों फैसिलिटी नंबर तीन कि यहां पर इनक्युबिटर कंपनी आपको वहां पर इनक्युबिटर खराब है तो बदल कर देगी। आपके इनक्युबिटर का कोई पुर्जा अगर ठीक से काम नहीं कर रहा है तो नब्बे दिन तक बदल कर भी देगी। लेकिन इससे एक स्टेप फॉरवर्ड जाकर हमने यहां पर आपके लिए जो इनक्युबिटर डिजाइन किया है उसके साथ ही दोस्तों इनक्युबिटर पहुंचने के बाद सभी कंपनियों का काम समाप्त होता है, लेकिन हमारा काम वहां से शुरू होता है। दोस्तों आपके पास इनक्युबिटर पहुंचने के बाद इनक्युबिटर को कैसे चलाना है और उसके बाद भी दोस्तों इस इनक्युबिटर को चलाते हुए अंडे चुनने से, अंडों का सिलेक्शन करने से, चूजे निकालने तक आपको हर जानकारी दी जाएंगी। और उसके साथ ही दोस्तों उनका टीकाकरण का टाइम टेबल दिया जाएगा, उसका ब्रूडिंग किस तरह से करना है यह बताया जाएगा और किस तरह से फीड मुहैया किया जाएगा यह भी बात आपको बताई जाएंगी।
इसका मतलब है दोस्तों, आपको एक भी मिनट के लिए फुर्सत नहीं दी जाएगी और आपको कुछ भी नॉलेज नहीं होगा तो एक ना एक बारीक जानकारी देकर आपको इनक्युबिटर इस्तेमाल करके किस तरह से चूजे निकाले जाते हैं इसके बारीक जानकारी दी जाएगी। इसलिए दोस्तों, इनक्युबिटर तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज है देसी मुर्गी के लिए, लेकिन इनक्युबिटर कहां से ले आपका अगर यह सवाल होगा तो दोस्तों जो आपके सुख से ज्यादा दुख में आपका साथ देगा उसके पास से इनक्युबिटर लीजिए और जिस पर आपका विश्वास होगा उस व्यक्ति से इनक्युबिटर लीजिए। दोस्तों बेचने वालों तो सैकड़ों है दोस्तों, लेकिन एक आध दो व्यक्ति होते हैं कि जो आखिर तक आपको नॉलेज देंगे, उनमें से हम हैं। यहां पर मैं विश्वास के साथ आपको आश्वस्त कर सकता हूं। बाकी आपका फैसला है दोस्तों, आपको कब, कहां और कैसे इनक्युबिटर लेना है। लेकिन आप जम्मू कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, गुजरात महाराष्ट्र से लेकर अरुणाचल की सीमाओं तक, कहां भी भारतवर्ष में रहते हो तो आपको यह इनक्युबिटर आपके तहसील तक पहुंचाया जाएगा। इसलिए अभी के अभी इनक्युबिटर खरीदने के लिए सिर्फ 1000 एडवांस पेमेंट और कैश ऑन डिलीवरी 2000 की, और साथ ही में दोस्तों आपके लिए 100, 200, 300, 400, 500 जो इनक्युबिटर मांगेंगे वो इनक्युबिटर आपको तैयार करके दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों बेफिक्री से रहिए और मुर्गी पालन का व्यवसाय बढ़ाते रहिए। तो दोस्तों यह इनक्युबिटर 100 अंडों का सेमी ऑटोमेटिक कैसा है अगर आपको देखना होगा तो यहां पर आगे आपको जय लाड सर टोटल जानकारी देंगे। यहां से आगे अभी जय लाड सर बताएंगे इनक्युबिटर कैसा है, इनक्युबिटर किस तरह से दिखता है और काम कैसा करता है। और उसके बाद दोस्तों अगर आपको इनक्युबिटर बुक करना है तो आप 84 21 82 62 62 इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं। तो यहां से आगे आपको जय लाड सर पूरी जानकारी देंगे।
नमस्कार दोस्तों, तो आज हम देखेंगे कि 100 अंडों की मशीन, इनक्यूबेटर मशीन का डेमोन्स्ट्रेशन देखने वाले हैं। इसमें कौन-कौन सी चीज़ें आती है और उसका यूज़ क्या है, ये आज हम पूरी तरह इस डेमोन्स्ट्रेशन में देखने वाले हैं। तो दोस्तों यह मशीन आज हम खोल के देखेंगे, इसके साथ में क्या-क्या आता है क्या-क्या नहीं हम आज बताएंगे। दो होल्डर, एक फ़ैन, एक एलईडी और इसके साथ हम 40 वाट के दो लाइट साथ में ही देते हैं, दो मग्स देते हैं। दोस्तों इसका इसके साथ एक टेम्परेचर कंट्रोलर रहता है, जिसमें टेम्परेचर पूरा सेट करे वाला रहता है। इसमें इसको आपने हाथ नहीं लगाना है। अब ये वर्क कैसे करते हैं आज हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए, ये 37.7 को ये बल्ब बंद हो जाएंगे, इसमें जो हमने टेम्परेचर सेट करे वाला है, और 37.5 को ये बल्ब चालू हो जाएंगे। आप देख सकते हैं टेम्परेचर बढ़ रहा है। एग्जैक्टली 37.7 को ये बल्ब बंद हो जाएंगे।
अभी देख सकते हैं लाल बल्ब अंदर से जले वाले हैं। देखो दोस्तों 36, ये देखो 37.7 को बल्ब बंद हो गए हैं। अभी मैं जैसे ही ये ढक्कन खोलूँगा, देखो टेम्परेचर कम होते जाएगा। ये देखो जैसे ये सेंसर मैं दूर लूँगा टेम्परेचर अपने आप कम होते जाएगा। अब बल्ब चालू हो जाएंगे। देखो दोस्तों पूरी तरह बल्ब चालू हो गए। ये चालू बंद जो टेम्परेचर कंट्रोल पे काम होता है, ये पूरा ये सेंसर का काम रहता है। ये देख सकते हैं आप, ये सेंसर ये आपको पूरा अंडों के बीच रखना है, जिससे कि टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होगा और कम हुआ तो बल्ब अपने आप चलेंगे। तो दोस्तों इसका यूज़ आपको कैसा करना है ये भी बता देता हूँ मैं शॉर्ट में। इसके नीचे आपको एक न्यूज़पेपर डालना है। ये दो मग्स जो दिए हैं हमने, दो मग्स दो कोनों में रखने हैं। इसमें गुनगुना पानी डालकर एक थोड़ी सी लेवल मेंटेन करनी है, ज़्यादा भरना नहीं है, जिसके कारण वो अंदर पानी गिरेगा। ये मग भर के रखने के बाद आपको कम होने के बाद इसकी लेवल मेंटेन करनी है और यहाँ को आपको 100 अंडों एक तरीके से बिठाने हैं और उनके ऊपर एक, अ, कौन से भी स्केच पेन से या इससे एक निशान करना है। वो इसके वास्ते कि आपको दिन में दो बार वो अंडे घुमाने के हैं। वो निशान एक बार नीचे जाएगा और एक बार ऊपर आएगा। ऐसा आपको दिन में दो बार करना है, क्योंकि आपके समझ में आएगा कि हमने कौन सा अंडा नीचे कराया, कौन सा ऊपर करने का है। तो दोस्तों यह था 100 अंडों की मशीन का इनक्युबिटर का डेमोन्स्ट्रेशन।
तो दोस्तों देखिए, यह था इनक्यूबेटर। जय लाड सर ने हमें पूरी जानकारी दी है। यह इनक्यूबेटर था दोस्तों 100 अंडों का सेमी ऑटोमेटिक इनक्यूबेटर। जैसा जय लाड सर ने बताया कि इस इनक्यूबेटर में सभी बातें ऑटोमेटिक है, लेकिन सिर्फ यहां पर जो अंडे होते हैं उनको टिक करके आपको नी-, ऊपर नीचे बारह-बारह घंटे के बाद करना है और जो मग्स दिए हैं उनमें सिर्फ आपको बारी-बारी से अगर पानी कम हुआ तो भरना है। लेकिन दोस्तों एक बात जानकारी में रखिए कि अगर आपको व्यवसाय शुरू करना है और आपको इनक्यूबेटर कौन सा लेना है, आपके मन में सवाल होगा दोस्तों, तो आपको इसी इनक्यूबेटर से शुरुआत करनी है दोस्तों, क्योंकि यह इनक्यूबेटर सबसे सस्ता इनक्यूबेटर है। और उसके साथ ही में दोस्तों यह इनक्यूबेटर 100 अंडों वाला इनक्यूबेटर है। इस इनक्यूबेटर में 1 से लेकर 100 तक आप कितने भी अंडे डाल सकते हैं। और उसके साथ दोस्तों ये सबसे सस्ता इनक्यूबेटर है, क्वालिटी का इनक्यूबेटर है। और इस इनक्यूबेटर से शुरुआत करना बेहद अच्छा रहेगा, क्योंकि शुरुआत में ही आप ती-, तीस हजार, पच्चीस हजार, चालीस हजार का इनक्यूबेटर लेते हैं, अगर वह ढंग से काम नहीं करता है तो दोस्तों आपके मन में वहां पर बहुत ही बड़ा कॉन्फिडेंस लूज आउट का जो है दोस्तों शिकायत आ सकती है दोस्तों।
इसलिए यह इनक्युबिटर आप अभी के अभी खरीद सकते हैं। इसके साथ आपको इनक्युबिटर डैमेज निकले तो बदल कर दिया जाएगा, आपको तीन महीने का वारंटी और उसके साथ अंडे अंडे वहां पर सिलेक्ट करने से चूजे निकालने तक और ब्रूडिंग, टीकाकरण और फीड का टोटल नॉलेज दिया जाएगा। इसलिए आपके लिए यहां पर इंडियन मुर्गी पालन यह जो इनक्युबिटर है दोस्तों स्पेशल लेकर आया है कि जो इनक्युबिटर 12 माह तक आपको चूजे निकाल कर दे सकता है। इसलिए दोस्तों पारंपरिक तरीकों से देसी मुर्गी पालन करना छोड़ दीजिए। अगर आपको समय से एक स्टेप आगे जाना है और आपको ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमाना है दोस्तों, तो आपको इस इनक्युबिटर की सहायता लेनी ही पड़ेगी। और आश्वस्त रहिए और वहां पर दोस्तों 100% गारंटी के साथ रहिए कि आपका यह इनक्युबिटर भारतवर्ष के किसी भी कोने में आप तक पहुंच जाएगा। और साथ ही में दोस्तों आपके लिए इनक्युबिटर बेचने से ज्यादा हम आपको वहां पर नॉलेज भी प्रोवाइड करेंगे। क्योंकि दोस्तों मैं हर बार आपको यही बात बताता हूं कि इंडियन मुर्गी पालन यह चैनल और खुद मैं uday lad यहां पर है दोस्तों कमाने के लिए नहीं तो सिर्फ जमाने के लिए आया हूं। जब तक देसी मुर्गी पालन को घर घर तक नहीं पहुंचाऊंगा मेरा अथक परिश्रम जारी रहेगा, लेकिन देसी मुर्गी पालन को घर घर तक पहुंचाना होगा तो उसके साथ ये इनक्युबिटर की जो नायाब टेक्निक है वो घर घर तक पहुंचानी होगी। और इसलिए भारतवर्ष के हर तहसील, जिले में, नगर निगम में, महानगर निगम में जब तक इंडियन मुर्गी पालन का यह इनक्युबिटर नहीं पहुंचेगा तब तक 12 माह चूजे निकालने वाली इस मशीन का आप लाभ नहीं उठा सकते। दोस्तों यह मशीन अगर आपको अभी के अभी चाहिए तो अभी चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ इस नंबर को मिलाकर आप इस मशीन की बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों 2 से लेकर 3 दिनों की वेटिंग चलती है और उसके बाद ही मशीन आपकी निकलती है। इसलिए अगर आपको अभी के अभी इनक्युबिटर चाहिए तो चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ इस नंबर को मिलाइए, आपकी कुछ समस्या शिकायत होगी तो पूछिए और उसके बाद आप 100% इनक्युबिटर खरीद के अपने व्यवसाय को दोस्तों दिन दुगना रात चौगुना वहां पर प्रोग्रेस के साथ ऊपर भी उठा सकते हैं। तो दोस्तों यह था पूरा वीडियो, आपको कैसा लगा कृपया कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर भेजिए और वीडियो और उसके साथ यह इनक्युबिटर पसंद आया होगा तो जरूर एक लाइक कर दीजिए और साथ ही में दोस्तों ज्यादा से ज्यादा यह वीडियो शेयर करिए ताकि भारतवर्ष में यह देसी क्रांति फैल जाए और साथ ही में दोस्तों ये इनक्युबिटर की भी जानकारी सब तक बढ़ सके। इसके लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat आदि सोशल मीडिया के साधनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही में दोस्तों आपसे सब्सक्राइब हर बार रह जाता है, इसलिए दोस्तों यहां पर वीडियो की दाईं तरफ आके निचली साइड को जो सब्सक्राइब का ऑप्शन दिखता है उसे टच कर दिए, उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में आ जाएंगे एक घंटी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर आप ऑन करते हैं तो आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिलता है। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में आपको सदैव मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।